हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझने वाले हैं Class 5 की वर्कशीट नंबर है 112 बी, जो कि 18 नवंबर 2021 की वर्कशीट है और आज का सब्जेक्ट है बच्चों EVS. और आज हम पढ़ने वाले हैं हमारी EVS की बुक लुकिंग अराउंड से यूनिट 3, जिसका नाम है From Tasting To Digesting. बच्चों सबसे पहले आप यहाँ अपना नाम लिखेंगे, यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे एंड Class 5 के सामने आप अपना सेक्शन ए, बी या सी जो भी आपका सेक्शन है वो मेंशन करेंगे। चलिए इस वर्कशीट को हम शुरू करते हैं। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। प्यारे बच्चों, क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आपका मनपसंद खाना देखकर मुंह में पानी आ गया हो? क्या आपने कभी सोचा है कि आपका मनपसंद खाना मुंह में जाने के बाद पेट तक कैसे पहुंचता है? दरअसल खाने का असली सफ़र मुंह में जाने के बाद ही शुरू होता है। आइए इस बारे में आगे और चर्चा करते हैं। तो देखिए, कविता के आधार पर यहाँ पे हमें एक कविता दे रखी है, पहले इसको हम पढ़ लेते हैं। कविता है, स्वादिष्ट भोजन मुंह में डालो, दांतों से फिर चबाकर खा लो, खाते खाते आई लार, खाना चला ग्रास नली के पार। तो जब हम मुंह में खाना डालते हैं तो उसको चबाते हैं, चबाते चबाते जो हमारा लार है खाने में मिक्स हो जाता है और फिर ये खाना हमारी ये जो ग्रास नली है इससे नीचे जाता है। खाना धीरे धीरे नीचे आए, पेट में जाकर पेट भर जाए। अब ये खाना जब पेट में पहुंचता है तो हमारा पेट भर जाता है। छोटी आंत खाना पचाए, पचके खाना आगे जाए, बड़ी आंत से होते होते मल द्वार अपचित भोजन बाहर भगाए। तो छोटी आंत में खाना पचता है, बड़ी आंत आंत से होते हुए फिर ये मल द्वार से खाना जो अपचित भोजन है यानी कि वेस्ट मटेरियल है वो हमारे शरीर से बाहर निकल जाता है। अब हमें कह रखा है कि कविता के आधार पर पाचन तंत्र से संबंधित अंगों के क्रमानुसार नाम लिखिए। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे क्या है, यहाँ पे बन रखा है मुंह। पहले पे लिख देंगे हम मुंह। दूसरे में है जो यहाँ पे आप लिखेंगे ग्रास नली। क्या लिखेंगे आप? ग्रास नली। ठीक है बच्चों। तीसरे में हमें क्या दिखा रखा है, ये है पेट। और चौथा चित्र कौन सा है? चौथा है ये वाला चित्र, छोटी आंत। ये क्या है? छोटी आंत। ठीक है बच्चों। इसके बाद अगर हम देखें ये वाला छठा वाला, ये है बड़ी आंत, इसका नाम है बड़ी आंत। और ये जो पांचवा दिखा रखा है इसका नाम है मल द्वार।
तो इस तरीके से हमने इस प्रश्न को पूरा कर लिया, सभी हिस्सों के नाम लिख लिए हैं। चलो आगे देखते हैं। दूसरे प्रश्न में हमसे कहा है कि आगे आपने ऊपर दी गई कविता से सीखा कि पाचन क्रिया यानी डाइजेशन में बहुत से अंग सहायता करते हैं। प्रत्येक अंग का मिलान उसके द्वारा किए जाने वाले कार्य से कीजिए। तो सबसे पहले है मुंह। मुंह क्या काम करता है कि मुंह में देखो, इसको हम मिलाएंगे द से कि इसमें भोजन के बड़े टुकड़ों को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ दिया जाता है, ठीक है। इसके बाद है कि ग्रास नली। ग्रास नली से क्या होता है, इसके द्वारा भोजन पेट में जाता है, तो इसको आप सा से मिला देंगे। तीसरा है पेट, और पेट में क्या होता है कि इसमें पाचक रसों की सहायता से भोजन का पाचन होता है। तो आठवें सॉरी तीसरे को आप मिला देंगे ई पार्ट से। उसके बाद है छो, छोटी आंत, और छोटी आंत में क्या होता है, भोजन का अवशोषण होता है, ठीक है। चौथा भी हो गया। अब पांचवा है बड़ी आंत। इसमें क्या होता है, इसके द्वारा अपचित भोजन से पानी अलग किया जाता है, ठीक है। और उसके बाद है मलद्वार, और इसको आप किससे मिलाएंगे, बा से। इसके द्वारा अपचित भोजन शरीर के बाहर निकल जाता है, ठीक है बच्चों। बच्चों, जब हम कहते हैं कि हमारे मनपसंद खाने को देखकर हमारे मुंह में पानी आ गया, तो क्या आप जानते हो उस पानी को क्या कहते हैं? उस पानी को कहते हैं लार। यानी हमारे मुंह में जो पानी आता है उस पानी का नाम होता है लार। यही लार हमारे भोजन को नम करने में सहायता करती है, यानी लार हमारे भोजन को मुलायम बना देती है। अब आपको एक एक्टिविटी करनी है। ऊपर दिए गए चित्र को देखकर पाचन तंत्र का चित्र बनाइए और अपने अध्यापक या अध्यापिका के साथ साझा कीजिए। तो बच्चों, ऊपर ये जो चित्र बना हुआ है, ऐसा ही चित्र आप अपनी कॉपी में बना के इनका नाम भी लिखेंगे, ठीक है। आ, इसके बाद आपके पेरेंट्स के लिए सुझाव है कि बच्चों को बताइए कि बेहतर पाचन के लिए निगलने से पहले हमें भोजन को अच्छी तरह से चबाना चाहिए। तो आपको भोजन सिर्फ निगलना नहीं है, बल्कि अच्छी तरीके से चबाकर फिर खाना है, ठीक है बच्चों। तो ये थी आज की हमारी EVS की वर्कशीट, एंड I hope आप सभी को ये वर्कशीट बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। और बच्चों, मुझे क्वेश्चन का आंसर दो, आप EVS सब्जेक्ट बोलते हैं, पर EVS सब्जेक्ट की फुल फॉर्म क्या होती है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। Thank you.